सूरत के कपड़ा बाजार में 1.19 करोड़ की ठगी करने वाले नौ अपराधियों में से छह आरोपियों को दिल्ली, हरियाणा से पकड़ा गया। पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ त्वरित कार्यवाही की है। व्यापारियों और दलालों के सहयोग के बिना धोखाधड़ी और गबन संभव नहीं है। सूरत शहर में कपड़ा उद्योग व्यापक है। सूरत वस्त्रों का केंद्र है, इसीलिए पूरे देश से लोग खरीदारी के लिए आते हैं। वे यहाँ के व्यापारियों का फायदा उठाकर बिना पैसे दिए सामान खरीद रहे हैं। पुलिस ने धोखाधड़ी के नौ मामलों में से मुकदमा चलाकर दिल्ली, हरियाणा सहित क्षेत्रों में से छह आरोपियों को गिरफ्तार कर कानूनी कार्यवाही तेज की है। कानून के दायरे में दुकानें रखकर कपड़ा बाजार में करोड़ों रुपए के गबन, सुनियोजित षड्यंत्र के तहत दुकान किराए पर लेना, व्यापारियों से विश्वास हासिल करना, उधार पर कपड़ा सामान खरीदना, दुकान बंद करना आदि मामलों में पुलिस द्वारा किए गए आपराधिक अपराध और मोबाइल कार्यवाही शुरू कर दी गई है। इस प्रकार के कुल नौ अपराध दर्ज किए गए हैं। कुल छह अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। फिलहाल आरोपियों की तलाश और गिरफ्तारी के लिए अलग अलग पुलिस टीम हरियाणा और दिल्ली भेजी गई है। लेभागू तत्वों की पहचान करें और पुलिस आयुक्त सूरत के पुलिस आयुक्त अजय तोमर ने कहा कि कपड़ा बाजार में कुछ ले भागू व्यापारी सूरत के अन्य व्यापारियों से संपर्क करके व्यापार शुरू करते हैं। उन्हें समय पर पैसे देने की बात कहकर कारोबार शुरू हो जाता है। कुछ देर बाद धोखा देकर या हालात देखकर उठकर भाग जाते हैं। दुकानों और फोन भी बंद कर भूमिगत हो जाते हैं। सूरत पुलिस और कपड़ा व्यापारियों के बीच नियमित बैठकें होती रहती है और ऐसे मुनाफाखोरी तत्वों की पहचान करने की अपील की जाती है। उनके साथ व्यापार न करने की भी हिदायत की गई है। एक बात तो यह तय है कि स्थानीय कपड़ा बाजार में घूम रहे दलाल व्यापारियों के संपर्क में आ जाते हैं। आरोपियों के नाम निम्नलिखित है: महेंद्र सिंह उर्फे रवि सावल सिंह राव, किशोर कुमार अमृतलाल, हार्दिक कांतिभाई भुवा, विशाल राजकुमार अग्रवाल, जयेश जसवंत भाई पटेल को गिरफ्तार कर कानूनी कार्यवाही की गई है।